नमस्कार साथियों, चैनल हिंदी विषय साहित्य में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अपने इस चैनल पे तैयारी करते हैं हम हिंदी की उच्च स्तरीय प्रतियोगी परीक्षाओं की, जैसे कि नेट जेआरएफ और असिस्टेंट प्रोफेसर। उसी तैयारी के क्रम में आरपीएससी द्वारा जो कॉलेज लेक्चरर भर्ती आयोजित की जा रही है, उसके सिलेबस की तैयारी हम कर रहे हैं। उसी सिलेबस में आपका हिंदी का जो नया सिलेबस आया है, इकाई पाँच में कुबेरनाथ राय का निबंध गंधमादन लगा हुआ है। बल्कि कहना चाहिए कि कुबेरनाथ राय का निबंध संग्रह गंधमादन लगा हुआ है। इससे संबंधित एक वीडियो मैं पहले डाल चुकी हूँ, जहाँ मैंने पूरे निबंध संग्रह गंधमादन का आपको संक्षिप्त परिचय दिया था और यह स्पष्ट किया था कि यह पूरा निबंध संग्रह सिलेबस का हिस्सा नहीं हो सकता। इसी क्रम में हमें धन्यवाद देना चाहिए सर्वप्रथम, मतलब मैं धन्यवाद दे रही हूँ अपनी तरफ से कामिनी चारण जी को, जिन्होंने मुझे यह स्पष्ट किया कि मैडम पूरा निबंध संग्रह सिलेबस में नहीं है, अभी आरपीएससी ने उसमें सुधार कर लिया है और गंध गंधमादन में उपस में संकलित पंद्रह निबंधों में से एकमात्र निबंध राघवः करुणो रसः, यह निबंध हमारे आरपीएससी परीक्षा के सिलेबस में निर्धारित किया गया है। तो इसलिए मैं कामिनी जी को धन्यवाद देती हूँ कि इस संबंध में उन्होंने मुझे जानकारी दी और आप सभी लोग अपने स्तर पे चेक कर लीजिएगा। वैसे मुझे विश्वास है कि यह जानकारी बिल्कुल सही है, लेकिन फिर भी आप लोग चेक करना चाहें तो चेक कर सकते हैं। और इसी क्रम में यह निबंध उपलब्ध करवाया है मुझे प्रीति साहू जी ने, तो मैं प्रीति साहू जी का भी बहुत धन्यवाद दूंगी, जिन्होंने मैंने जो वीडियो बनाया था उसके आधार पर उन्होंने कहा कि मैडम मेरे पास पीडीएफ है, मैं आपको ये निबंध उपलब्ध करवा सकती हूँ। तो धन्यवाद इसलिए भी हमें देना चाहिए, इस निबंध को शुरू करने से पहले धन्यवाद इसलिए भी देना चाहिए क्योंकि यदि कामिनी चारण जी नहीं बताती तो हो सकता है मुझे काफ़ी समय बाद यह पता चलता, और प्रीति साहू जी यदि ये निबंध उपलब्ध नहीं करवाती तो हम इस निबंध को इतनी जल्दी नहीं पढ़ पाते। तो दोनों के लिए धन्यवाद ज्ञापित करते हुए प्रारंभ करते हैं हमारा निबंध राघवः करुणा रस। जैसे कि हम सभी जानते हैं, कुबेरनाथ राय के जो निबंध हैं वो विचार प्रधान निबंध हैं। हालांकि यह निबंध ललित निबंधों की श्रेणी में डाला गया है, लेकिन इसमें विचारों की इतनी गंभीरता है कि एक बार हम सोचने पर विवश हो जाते हैं कि कितनी गंभीरता के साथ इन लोगों ने अपना अध्ययन, चिंतन, मनन का कार्य किया था। अब निबंध की प्रकृति पे या इसके मुख्य बिंदुओं पे बात करें तो सबसे पहले कुछ चीजें हैं जो भूमिका के रूप में मैं आपको समझाऊंगी, आप समझ लीजिएगा। बाकी तो पूरा निबंध केवल मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगी और आप कहेंगे कि मैम इस निबंध को पढ़ने से लाभ क्या हुआ या इसमें ऐसी क्या खास बात है। देखिए, जब करुण रस की बात आती है तो मैंने आपको साकेत के अंतर्गत भी बताया था व्याख्या करते समय, और अभी आपके सिलेबस में साकेत नहीं है, पुनः रिपीट कर देती हूँ जिन विद्यार्थियों ने नहीं देखा है। भवभूति ने संस्कृत में आचार्य हुए, महान आचार्य हुए भवभूति जी, उनका एक ग्रंथ है उत्तर रामचरित, उत्तर रामचरितम। अपने उन ग्रंथ में भवभूति जी ने कहा है कि एक और रस करुणेव। यह प्रश्न बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि यह किसकी पंक्ति है, तो ये भवभूति की है। भवभूति ने अपने ग्रंथ उत्तर रामचरितम में यह माना है कि संसार में केवल एक ही सर्वश्रेष्ठ रस है और वह है करुण रस। ठीक है, करुण रस की व्याप्ति प्रत्येक जीव में होती है, स्थायी भाव के रूप में सबके अंदर करुण रस विद्यमान रहता है और जैसे ही उसको अन्य भावों का या परिस्थितियों का जब संयोग मिलता है तो वह प्रकट हो जाता है। अब अपने उसमें उत्तर रामचरित, जैसा कि ग्रंथ का नाम ही है रामचरित, तो करुण रस का जो परिपाक है, पूर्णता जो वर्णन है, वो किसके संदर्भ में? राम के संदर्भ में है। तो प्राचीन काल में करुण रस का यदि हम वर्णन देखें हमारे भारतीय साहित्य में, तो हमें कहाँ मिलता है सर्वाधिक वर्णन? उत्तर रामचरित में, भवभूति के उत्तर रामचरित में। अब यह जो हमारा निबंध है यह है वर्तमान स्थिति पर आधारित। कुबेरनाथ राय जी ने जो निबंध लिखा है वह वर्तमान समय में लेकर लिखा है कि राघव करुणो रस है, अर्थात पुराना जो हमारा साहित्य है उसमें करुण रस की जो व्याप्ति बताई है, उसके जो प्रभाव बताए हैं, कारण बताए हैं, विशेषताएं बताई हैं, उन सब का वर्तमान समय में परिप्रेक्ष्य क्या है, उनकी वर्तमान समय में प्रासंगिकता क्या है, वर्तमान समय में उपयोगिता क्या है, उस सब चीजों को समझाने का प्रयत्न किया है कुबेरनाथ राय जी ने अपने निबंध में। अब क्योंकि राम का भी जैसे उत्तर रामचरित पूरी रचना करुण रस पर आधारित है और पात्र कौन है? राम। उसी प्रकार राम का संदर्भ इस निबंध में भी आएगा, लेकिन एक नवीन दृष्टि प्रदान की है कुबेरनाथ राय जी ने। आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्यों आपको उत्तर रामचरित का उदाहरण इसमें दे रही हूँ, क्योंकि ये कहीं ना कहीं उसी से जुड़ा है। ये हो गई हमारे आज के निबंध से संबंधित बात। दूसरी बात, आप सभी जानते हैं अब तक आपको YouTube पर ये कहीं भी नहीं मिलेगा ये निबंध, ठीक है। अब प्रीति साहू जी का धन्यवाद इसलिए क्योंकि उन्होंने सबके लिए ये काम किया। उनको जब पता था कि केवल यही निबंध पढ़ता है तो वो अकेले भी इसको पढ़ सकती थी क्योंकि उनके पास उपलब्ध था, लेकिन उन्होंने ऐसा न सोचकर सभी लोगों के लिए सोचा। समाज के मैं जो बात आपको समझा रही हूँ ना, वो इस निबंध की वस्तु है। मैं प्रीति साहू का अपना सोचे कि मैं इनका नाम इतनी बार क्यों ले रही हूँ, ठीक है। मैं जो आपको समझा रही हूँ, जितना भी बोल रही हूँ, वो सब निबंध के अंतर्गत मिलेगा। तो इन्होंने केवल अपना नहीं सोचा, इन्होंने किसका सोचा? समाज के बारे में सोचा। उसी प्रकार जिस प्रकार राम भगवान ने कभी व्यक्तिगत हित को रखते हुए, ध्यान रखते हुए कार्य नहीं करा। उन्होंने लंका पर चढ़ाई इसलिए नहीं कर दी कि उनकी पत्नी का अपहरण कर लिया, वो सब एक निमित्त मात्र था। उनके उद्देश्य हमाज हमेशा समाज की भलाई के लिए रहे और जिनका उद्देश्य लोक मंगल होता है, समाज की भलाई होता है, वो लोग महान बन जाते हैं। ये इस निबंध के अंतर्गत भी आएगा। तो प्रीति साहू जी ने अपना काम कर दिया। कामिनी चारण को भी पता था कि हमारे राघव करुण रस गंधमादन में से लगा हुआ है, बाकी पूरा निबंध संग्रह नहीं पढ़ना था, केवल वो पढ़ के चली जाती, सोचती कि मैं पढ़ के चली जाऊँ, मेरे ज्यादा नंबर आ जाए। उन्होंने भी ऐसा नहीं किया, उन्होंने भी कमेंट करके मुझे बताया ताकि मैं आप सब लोगों के समक्ष इसे प्रस्तुत कर सकूँ। तो अब ये मेरा काम है, इन लोगों ने अपना काम कर दिया, मेरा काम जो है यूट्यूब पे इसे डालना ताकि आप सबके पास पहुँच जाए, वो मैं अपना काम कर रही हूँ। लेकिन आप लोगों का भी एक दायित्व अब बनता है कि अधिक से अधिक इस वीडियो को आप अपने मित्रों तक पहुंचाएँ, ताकि इन सम्मिलित मिलकर ये जो प्रयास है, इन लोगों ने जो आपकी सहायता की है या मेरे मतलब इनके माध्यम से ये निबंध आप तक पहुंच रहा है, तो आप इस निबंध को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा ये लोगों तक पहुंच जाए। एक यह भी कारण है। दूसरा, इन लोगों की मेहनत देखिए, अब बहुत बड़े-बड़े यूट्यूब पे चैनल है जो हजारों लाखों परीक्षार्थी हैं, जैसे ही उन्हें कोई निबंध है इसका शॉर्ट रूप में वो देखेंगे और डाल देंगे और उस पर हजारों लाखों व्यूज आएंगे, और हम इसे हम उस स्थिति में नहीं पहुंच पाते हैं ना, और हमारे पास इतने व्यूज है नहीं, थोड़ा छोटा सा अपना परिवार है। तो आप लोग इसकी मेरी सहायता करें इसमें। और बाकी देखिए हर निबंध पे ये कहना पड़ता है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। हर वीडियो पे कहना एक यूट्यूब पे एक व्यवस्था सी है, लेकिन पर्टिकुलर इस निबंध के लिए मैं कहूंगी कि आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। यदि आप इसे देख रहे हैं तो कम से कम दो से तीन मित्रों तक यदि प्रत्येक विद्यार्थी इसको शेयर करेगा तो मुझे लगता है कि हम ये जो हमारा अधिक से अधिक लोगों तक इस विषय सामग्री को पहुंचाने का प्रयत्न है वह पूरा हो जाएगा। शुरू करते हैं हमारा निबंध। काफी सारी बातें हो गई। देखिए, कुबेरनाथ राय जी कहते हैं, नए साहित्य में करुण रस की नवीनतम स्थिति है निर्वासन। अब मैंने आपको पुराने साहित्य में इसका सर्वाधिक वर्णन कहाँ है वो पूरी चीज क्लियर कर दी, ठीक है, जितना मुझे आता है, जितना मेरा ज्ञान है, जितना मैं उससे जोड़ पाई, क्योंकि मुझे लगता है कि करुण रस की अगर बात हो रही है तो उत्तर रामचरित के बिना वो अधूरी है, ठीक है। तो नए साहित्य में करुण की करुण रस की नवीनतम स्थिति क्या है? निर्वासन। कहने का निर्वासन क्या होता है? किसी चीज से निर्वासित आपको कर दिया जाए या आप किसी चीज से स्वयं को अलग महसूस करें या आपको अलग कर दिया जाए। अब पुराने साहित्य में क्या है, ये संस्कृत के अंदर का पढ़ चुके हैं, लेकिन नवीनतम वर्तमान में क्या स्थिति है, कब माना जाता है करुण रस, कब उत्पन्न होता है, जब निर्वासन होता है किसी भी चीज से। अब वो क्या है आगे क्लियर करते हुए कुबेरनाथ राय जी कहते हैं कि नए साहित्य में निर्वासन भाव का स्वतंत्र विकास इस रूप में हो रहा है कि यह स्थायी भाव जैसा बन गया है। अर्थात यदि किसी किसी चीज से हम अलग हो जाते, चीज कह लीजिए, उसको कोई भाव कह लीजिए, ये आगे निबंध में क्लियर हो जाएगा, बहुत ज्यादा दिमाग पे जोर देने की आवश्यकता नहीं है कि एक स्थायी भाव जैसा बन गया, यानी जैसे ही कुछ हमसे छूटता है, जब जैसे ही हम अपने आप को अलग महसूस करने लगते हैं, करुण रस का हमारे हृदय में परिपाक होता है। अर्थात हम कहने का सीधा सरल तात्पर्य, हम दुखी हो जाते हैं। करुणा का भाव कब आता है? जब दुख होता है। करुण रस की कब व्याप्ति होती है? जब हम दुखी होते हैं तभी तो करुण रस होगा। तो ऐसा स्थायी भाव जैसा बन गया है, यानी ऐसा लगता है कि हमारे हृदय में गहरा बैठ गया है। ऐसी हालात में एक स्वतंत्र निर्वासन रस की कल्पना कर ली जाए तो कोई हर्ज नहीं। यानी वर्तमान समय में जिस प्रकार हम परिस्थितियों से सम्मिलित, मतलब परिस्थितियों से सामंजस्य बिछाने की स्थिति में अपने आप के, अपने मन में दुखी हो रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि एक निर्वासन रस और बना लिया जाए। जैसे बहुत सारे रस होते हैं ना, वीर रस है, करुण रस है, और जितने भी रस हैं, भक्ति रस है, लेकिन अब ये सारे इस जो रस हैं वो लुप्त होते जा रहे हैं। वीर रस की स्थिति भी सबके जीवन में नहीं होती, लेकिन अब जनसाधारण के जीवन में कौन सा रस व्याप्त हो गया? निर्वासन रस। ये भाव, करुण रस का भाव इतना स्थायी हो गया है कि कवि लेखक को लग रहा है कि अब एक निर्वासन रस भी बन जाना चाहिए। वो कह रहे हैं इसमें कोई हर्ज नहीं है। क्यों? क्यों? आगे समझाते हुए कुबेरनाथ राय जी कहते हैं कि यह मात्र साहित्यिक व्यथा नहीं है, विश्व स्तर पर आज मनुष्य इस निर्वासन व्यथा को वास्तविक रूप में भोग रहा है। तो यहाँ कुबेरनाथ राय जी भारत की, समाज की, एक परिवार या व्यक्ति की बात न करते हुए संपूर्ण विश्व के बारे में चिंतन कर रहे हैं। यह तथ्य है, यह सही है कि इसका जो रूप अर्थ काम के अति सुख से उत्पीड़ित अमेरिका में है, वही रूप त्रास और दैन्य से पीड़ित पश्चिमी यूरोप में नहीं है। रूस, चीन या तिब्बत में तो इस निर्वासन की विधा ही बिल्कुल अलग किस्म की है, पर किसी न किसी रूप में मनुष्य में, अर्थात उसका सजीव रूप व्यक्ति सर्वत्र निर्वासन भोग रहा है। हिंदुस्तान में यह उतने व्यापक तौर पर भले ही ना हो, पर है जरूर। सबूत के तौर पर शरणार्थियों, विस्थापितों। अब देखिए वो क्या कह रहे हैं कि अमेरिका में हम देखते हैं कि यूरो, ये जो पश्चिमी देश है, जो पश्चिमी संस्कृति है, भोगवाद की संस्कृति है। भारत में तो फिर भी, अब देखिए कुबेरनाथ राय ने जब ये निबंध लिखा था उस समय के दौर में और आज के दौर में तो बहुत अंतर आया है, क्योंकि अब तो पश्चिमीकरण हमारे समाज पे व्यापक रूप से हावी हो रहा है, लेकिन तब नहीं था, इतना ज़्यादा नहीं था। तो अमेरिका में भोग की नीति, सब कुछ उपभोग करना, सोलह वर्ष होने के बाद बच्चे माँ बाप के संग नहीं रहेंगे और नैतिकता जैसी भी कोई चीज़ नहीं होती है, विवाह प्रणाली भी वहाँ उतनी प्रभावी नहीं है, संयुक्त परिवार भी नहीं है, नैतिकता जैसी तो भोग जब अत्यधिक भोग ही भोग जीवन में होता है तो व्यक्ति उससे भी ऊब जाता है। ऊब जाता है ना, फिर क्या होता है, फिर करुण रस उत्पन्न होता है, कहीं ना कहीं अपने आप को उपेक्षित और निर्वासित सब वो, क्योंकि जब समाज के कुछ नियम नहीं है, आज इधर कल उसके साथ आज उसके साथ, तो वो भी दुख है। लेकिन हिंदुस्तान में भी ये धीरे धीरे व्याप्त हो रहा है। कैसे? शरणार्थियों में, यानी जो दूसरे देशों से निर्वासित होके आए उनमें ये करुण रस है, विस्थापितों में जो किसी तरीके से हटा, देखिए स्वतंत्रता संग्राम के तर, समय जो दंगे फसाद हुए थे, है ना, और बहुत से लोगों को जिस तरीके से विस्थापित कर दिया गया था या जिन किसी भी कारण से जिन्हें अपना घर छोड़ना पड़ा, उनके अंतर्गत पुराने ईमानदार कांग्रेसियों में उनमें भी करुण रस की स्थिति थी, क्योंकि वो भी निर्वासित हो गए। जब पुराने लोगों को कोई पूछ ही नहीं रहा, नए नए लोग कांग्रेस में आ गए और पुराने जो ईमानदार थे जिन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में योग दिया था उनको कोई पूछ नहीं रहा था, तो उनके अंतर्गत निर्वासन रस देखने को मिलता है। आदर्शवादी बुद्धिजीवियों में, क्योंकि आदर्श की तो कोई बात मान ही नहीं रहा, सब उनको छोड़ रहे हैं, आदर्शों का तो अब कोई मूल्य रहा नहीं, तो उनके अंतर्गत भी आपको निर्वासन अर्थात करुण रस देखने को मिलेगा। नवबोध प्राप्त विश्वविद्यालय स्तर के छात्रों में वो भी दुखी हैं, क्योंकि उनकी भी जो ना तो कोई पुरानी को मान पा रहे हैं, जो नए विद्यार्थी, जो नई युवा पीढ़ी है वो पुराने लोग, पुरानी पीढ़ी के नियमों को नहीं मान पा रही है। पुरानी पीढ़ी है वो नवबोध विश्वविद्यालय छात्रों स्तर के छात्रों के ज्ञान से अनुकूलन नहीं कर पाती, तो उनमें भी यह दुख है। आदर्शवादी पार्टी कर्मियों में, चाहे जो पार्टी हो या जो आदर्श हो, जो आदर्शवादी पार्टी कर्मी है जिन्हें छल कपट नहीं आता, अभी जो ढंग से नेता नहीं बने हैं, उनमें भी यह दुख पाया जाएगा। अल्पसंख्यक ईमानदार अफसरों में, यहाँ व्यंग्य का पुछ है, और किसमें, जो अल्पसंख्यक लिख दिया है कि ईमानदार अफसर कैसे रह गए, अल्पसंख्यक रह गए, बाकी सभी तो भ्रष्ट हो गए। अब ऐसे भ्रष्ट लोगों के बीच में जो चंद बचे हुए ईमानदार अफसर हैं उनमें भी करुण रस की व्याप्ति पाई जाएगी। ठीक है, अब लेखक कहते हैं आदि के हृदय में प्रवेश करके देखें तो पता चलेगा कि सभी अपने आप को अपने परिवेश से अप एवं आसपास से निर्वासित महसूस कर रहे हैं। बिल्कुल सही लिखा है। ठीक है, हम समझ सकते हैं इस चीज को कि ईमानदारी ऐसे युग में जब चारों तरफ अभी भ्रष्टाचार का बोलबाला हो, ऐसे लोगों के बीच में ईमानदार अपने आप को निर्वासित सा महसूस करेगा, क्योंकि उसकी कोई बात मानेगा नहीं। ठीक है, जिसमें छल कपट नहीं आता है आज के समय में जिस व्यक्ति में, वो भी अपने आप को निर्वासित सा अकेला महसूस करता है ना।
तो इनके हृदय में प्रवेश करेंगे तब हम इनके दुख का अनुभव कर सकते हैं। कारण विभिन्न है, वस्तु स्थितियाँ विभिन्न है। कहते हैं कि सबके करुण रस यदि सबके हृदय में है, निर्वासन का दुख है, निर्वासन रस है, कारण अलग अलग हो सकते हैं, स्थितियाँ भी विभिन्न हो सकती हैं, पर शाप एक ही है जो सबके शीश पर प्रेत की तरह मंडरा रहा है। इनमें से जो भी निर्वासन के साथ साथ बौद्धिक अजनबीपन के शिकार हैं, यद्यपि अपने देश में ऐसे बहुत कम है, उन पर तो यातना की दुहरी बहावह, उनकी यातना दुहरी बहावह है। तो यानी समाज के जो स्तर दिखाई दे रहे हैं उसमें निर्वासन भोग रहे हैं, वो तो भोग ही रहे हैं, लेकिन बौद्धिक स्तर पर जो अजनबीपन का शिकार है, यानी उनकी जो विचारधारा है वो अन्य लोगों से मेल नहीं खा रही, तो उन पर तो यह दुख अत्यधिक दुहरी मार कर रहा है। आपने देखा होगा मुक्तिबोध का मैंने आपको कविता लगी हुई है, आपके कौन सी कविता है? हाँ जी, नेट वालों के तीन है, आपके केवल एक है, अंधेरे में। अंधेरे में कविता से पहले एक वीडियो डाला है मैंने मुक्तिबोध का परिचय। तो अगर आप मुक्तिबोध को का ब्रह्मराक्षस कविता पढ़ेंगे तो आप ये देख पाएँगे कि बौद्धिक अजनबीपन क्या है, कितनी यातना है उन पे, कितना ज्ञान है। अंधेरे में कविता में भी आप समझ जाएँगे, लेकिन शायद उतना नहीं जितना ब्रह्मराक्षस में उस स्थिति को बताया गया है कि जब आपका बौद्धिक ज्ञान अन्य लोगों के साथ सामंजस्य नहीं कर पाता, समाज के साथ सामंजस्य नहीं कर पाता, समाज के लिए उपयोगी साबित नहीं हो पाता, तो किस अंतर्मन में आपके अंधेरे में, किस अंधेरे में आप जीवन जीते हो, जो अंधेरा और जो आपकी काव्य रचना है वो भी उन लोगों से मैच नहीं कर पाएगी। अलग तरीके की कविता हो जाती है, अलग तरीके का सोच और व्यक्तित्व हो जाता। तो ऐसे लोगों ने दोहरी मार्ग सही, दोहरी मार सही है, उनकी स्थिति और भी भाव है। ठीक है, हम लोग वैसे निर्वासित है अपने विचार, लेकिन कहीं ना कहीं समाज के साथ जुड़े हुए तो हैं, लेकिन ऐसे लोगों की स्थिति तो बहुत बुरी है जो ना तो शारीरिक रूप से भी अलग हैं। अलग तो देखिए, अलग होने का सेंस आप ऊपर क्लियर कर दिया है, चीजें आपको समझ में आ रही होंगी कि किस तरीके से थोड़े से जब हम अलग अपने आप को अकेला जब महसूस कर रहे हैं, और यहाँ तो बौद्धिक स्तर पर भी हम अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हैं ना। देखिए, एक तो हमें वैसे ही अलग हों और एक परिवार में हमारा सामंजस्य अपने परिवार से समझते हैं, उसको परिवार में हम सामंजस्य नहीं बैठा पा रहे, है ना, तो दोहरी मार है हमारी। यदि हम नई सोच के हैं और हमारा परिवार पुरानी परिपाटी को जीना चाहता है, हम नई सोच के अनुसार जीना चाहते हैं, तो दोहरी मार है, मार हम सहन कर रहे हैं। यहाँ पर हम समस्या को विश्व स्तर पर ले रहे हैं। नया मनुष्य अकारण निर्वासित है ऐतिहासिक शक्तियों द्वारा। अब हम क्यों निर्वासित हैं? मान लीजिए अब एक छोटा सा उदाहरण देते हैं, यानी कि हम प्रेम विवाह करना चाहते हैं, लव मैरिज करना चाहते हैं, लेकिन हमारे पुराने लोग इस चीज के लिए राजी नहीं है, तो कि हमारे यहाँ तो ये रीत ही नहीं है। इसी तरीके से जब हम समाज के स्तर पर और विश्व के स्तर पर बात करते हैं तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें निकल के आती हैं नई नई चीज़ें निकल के आती हैं जो इतिहास इतिहास में नहीं होती थी। तो ऐतिहासिक शक्तियों के द्वारा हम निर्वासित से महसूस करते हैं जब पूरे समाज की बात करेंगे तो, ठीक है। इस पीढ़ी का कोई अपराध ही नहीं है, हमारा कोई अपराध तो नहीं है भाई, आपके जमाने में नहीं होती थी, अब प्रेम विवाह चल रहे हैं तो हमारा अपराध नहीं है, प्रेम करना कोई अपराध नहीं। ये मैं एक सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको समझाने के लिए। इसका जो स्तर है वो बहुत व्यापक है, ये सबके बारे में है ना, थोड़ा सा इसको और ऊपर ले जाके हमें समझना पड़ेगा, बट मैं सरल रूप में आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि मूल भाव आप ग्रहण कर पाए और परीक्षा में सही उत्तर दे पाए। अब इस पीढ़ी का कोई अपराध नहीं है क्योंकि हम जो जीवन जी रहे हैं वो हमारे समय की मांग है, आपने जो जीवन जिया वो उस समय की मांग थी, है ना। जैसे कि बहनों के लिए देखें तो अब पर्दा करें इसका कोई कारण नहीं रहा, लेकिन पुराने लोगों ने पर्दा किया हमारे समाज में, वो उनकी परिस्थितियों के अनुकूल था, ठीक है। अब उसके वो हजार कारण बताएँ, लेकिन आज हमें उसकी आवश्यकता नहीं लग, लगती, तो हम कहीं ना कहीं उस दर्द में भी जीते हैं। अकारण ही है ये निर्वासन, ये दुख, करुण रस की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे अकारण निर्वासन का उदाहरण रामायण में भी है। राम उसी तरह अकारण निर्वासित हुए थे जैसे आज का नया मनुष्य। स्थिति दोनों की एक ही है, दोनों निरपराध हैं, पर परिवेश की सतही समानता के बावजूद अपने अपने संदर्भ में उनकी प्रतिक्रिया समान धर्मी नहीं होती। वो कहते हैं कि निर्वासित राम भी थे, निर्वासित हम भी हैं, उनको भी नहीं पता था कि किस बात की उन्हें सजा दी जा रही है, और हमें भी नहीं पता कि किस बात की हम सजा भुगत रहे हैं, क्योंकि अपने स्तर पे तो जो हम कर रहे हैं वो सही है। लेकिन आगे का महत्वपूर्ण चीज यहाँ पर समझाने जा रहे हैं, जिसके आगे का निबंध शुरू होता है, परिवेश की सतही समानता के बावजूद अपने अपने संदर्भ में उनकी प्रतिक्रिया समान धर्मी नहीं होती। निर्वासन है या करुण रस है, या एक सीधा सा मानिए यदि दुख आपके जीवन में आ रहा है, निर्वासन को एक मिनट के लिए छोड़िए, दुख को पकड़िए, करुण रस को भी छोड़िए, हम सब जानते हैं कि दुख है तो करुणा का भाव आएगा। अब दुखी आप भी हो, दुखी मैं भी हूं, दुखी राम भी थे, गलत राम के साथ भी हुआ, गलत हमारे साथ भी हुआ, गलत किसी और के साथ भी हुआ, लेकिन परिवेश की सतही समानता, सतही समानता यानी एक सतह पर हम सभी दुखी हैं, लेकिन प्रतिक्रिया समान धर्मी नहीं होगी। राम का व्यक्तित्व निर्वासन संदर्भ के भीतर जैसी प्रतिक्रिया करता है वैसे नए मनुष्य का व्यक्तित्व नहीं। यह एक मूलभूत अंतर है जो हमें समझना पड़ेगा कि राम ने उस निर्वासन को जिस तरीके से भुगता और उस निर्वासन के अंतर्गत जो उनका व्यक्तित्व उभर कर आया, जो उन्होंने उसके लोक कल्याण का कार्य किया, ये वो निर्वासन वनवास राम को न मिला होता तो आज हम उनकी इतनी पूजा भी नहीं करते। तो उन, उन्होंने जैसी प्रतिक्रिया दी वैसी प्रतिक्रिया हम नहीं दे सकते। दुख उनको भी था, दुख हमको भी है, लेकिन प्रतिक्रियाएं अलग-अलग हैं। यहाँ पर हम राम के व्यक्तित्व के कुछ पहलुओं की चर्चा इस निर्वासन के संदर्भ में रखकर प्रस्तुत कर रहे हैं।
ठीक है, अब आगे वो राम किस द्वारा हमें समझाएँगे। अब यकीन मानिए, जैसे राम के पिता ने उन्हें अपनी एक दूसरी पत्नी के कहने पर राज्य से निष्कासित कर दिया, और अगर हमारे साथ हमारे पिताजी ऐसा कर दें कि हमारा, हमें परिवार का चार्ज मिलने वाला और कोई किसी अन्य पत्नी के कहने पर या किसी विमाता के कहने पर, तो हम उस पर कैसी प्रतिक्रिया देंगे? क्या हम राम की तरह चुपचाप वन को चले जाएँगे या प्रतिक्रिया अलग होगी? हमारी प्रतिक्रिया निश्चित तौर पर अलग होगी। महाभारत काल में भी हम देखते हैं कि प्रतिक्रियाएँ अलग हुई। ठीक है, यह पूरा रामचरितमानस शांत रस का प्रतिपादक काव्य बन गया। और राम महाभारत को आप देखिए, वहां क्या हुआ, युद्ध, परिवार में बिखराव, टूटन, लेकिन यहाँ परिवार में एकता रही। दोनों अलग अलग हैं, दुख और तो दोनों के जीवन में आए थे, लेकिन जीवन का निर्णायक निर्णय किसने किया, निर्णायक मोड़ साबित क्या होता है कि आप परिस्थितियों पर रिएक्ट किस तरीके से करते हैं। सरल रूप में फिर समझाती हूँ, निबंध को समझना जरूरी है, वीडियोस पे ध्यान मत दीजिएगा, दो दिन में कर लेंगे क्लास, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, देखिए बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनके पास किताबें नहीं हैं, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है। एक आप बच्चों से अपने आसपास मिलेंगे, वो रोना ही रोते रहेंगे, क्या करें यार, हम पे तो उतने पैसे ही नहीं है जो किताब खरीद लें, क्या करें यार, हम पे तो महंगा फ़ोन ही नहीं है, क्या करें यार, हम तो कोचिंग की फीस नहीं दे सकते, हमारा भी सिलेक्शन हो जाता था। एक प्रतिक्रिया ये हो सकती है। एक प्रतिक्रिया इसके विपरीत होती है। आप रोज न्यूज़पेपर में देखते हैं, सोशल मीडिया पे ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे उदाहरण आपको मिल जाएंगे जिनके पास कम संसाधन है, विस्तार में मैं यहाँ नहीं जाऊंगी, लेकिन उन्होंने सफलता अर्जित की है, प्रयत्न वो पूरा कर रहे हैं। तो एक स्तर पे देखा जाए तो स्थिति समान ही है, लेकिन उनकी सोच के हिसाब से उनके परिणाम अलग हो रहे हैं, अलग अर्थ दे रहे हैं। एक सफल होके नौकरी प्राप्त कर लेता है और दूसरे का पूरा जिंदगी इसी में जाती है कि उसके पास इतना धन है, मेरे पास नहीं है, ये बहानेबाजी में ही चली जाती है। ठीक है, समझ में आ रहा हो लाइक जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करना जरूरी है। ठीक है, बिल्कुल करना है यदि आप देख रहे हो तो। भाई आप एक छोटा सा खेल भी देखते हैं ना अपने गांव में, डुगडुगी वाला डमरू, तो उसको भी मुफ्त में नहीं देते, देखते, उसमें भी कुछ अनाज या रुपया आप डाल के आ जाते हो, है ना। कोचिंग सेंटरों में लाखों रुपए आप मतलब हजारों रुपए फूक देते हो, और यहाँ पर अगर यूट्यूब पे आपको ये कह देती हूँ मैं कि लाइक कर दीजिए, बड़े-बड़े चैनल्स पे खूब टिकटॉक के वीडियो शेयर करोगे, खूब जोक्स मीम्स शेयर करोगे, लेकिन एक अच्छे विषय सामग्री को सेंड शेयर करने के लिए कह दो तो आप कंजूसी क्यों करते हो भाई? ये मतलब मुझे ये जो लड़कियां हैं कामिनी चारण, प्रीति साहो, मुझे मतलब इनके लिए इतना अच्छा महसूस हो रहा है कि कहते हैं ना कि हमेशा देखो, दुनिया में अच्छे लोग बहुत हैं, जब तक ये अच्छा ही है ना तब तक मतलब बिना किसी कारण के भी बच्चियाँ मदद कर रही हैं कि चलो मैम ने कहा है तो लाओ चलो हम ही बता देते हैं या सबके पास पहुँच जाएगा, कितनी अच्छी बात है। तो इसको आप थोड़ा सा प्रेरणा लीजिए इन लोगों से और इन वीडियोस को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। आगे देखते और अभी तो आप लोग कोचिंग वोचिंग भी जा रहे होंगे, आपके मित्र होंगे, फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे होंगे, पता नहीं किस किस की तैयारी कर रहे होंगे, प्लीज उन सबको आप जरूर शेयर कीजिए अगर उनके सिलेबस में है, और जो भी उनके सिलेबस में है वो शेयर कर दीजिए। हिंदी साहित्य का इतिहास तो सभी परीक्षाओं के सिलेबस में है, ठीक है, तो वो शेयर कर दीजिए, लेकिन शेयर जरूर कीजिए, विशेषतः इस निबंध को देख रहे हैं और कोई फर्स्ट ग्रेड दे रहा है हिंदी से, जरूर शेयर करो। और मुझे आशा है कि आप लोग ऐसा जरूर करेंगे। मैं देखना चाहती हूँ कि इस वीडियोस पे कितने लाइक और शेयर आते हैं। चलिए आगे देखते हैं। राम के निर्वासन का चरम रूप सीता हरण के पश्चात और लंका अभियान के पूर्व के मध्यांतर में मिलता है। इसमें भी किष्किंधा कांड के भीतर सुग्रीव अभिषेक के बाद माल्यवत शिखर पर बिताए गए कुछ मास निर्वासन और निसंगता की तीव्रतम स्थिति है। ठीक है, मन बाली वध की उत्तेजना से पीड़ित है। नुपुर और वस्त्र देखकर उन्हें अंदाज हो गया कि उनका शत्रु रावण ही है। जटायु ने भी यह सूचना दी थी। अतः महाप्रतापशाली शत्रु की चिंता, अपने अकेलेपन और असहता असहायता का बोध, वाली वध की उत्तेजना, मैथिली के प्रति, मैथिली यानी सीता के प्रति करुणा और अनिश्चित भविष्य की चिंता तो थी ही। ऊपर से वर्षा काल आ जाने पर कोई भी प्रयत्न नहीं किया जा सकता था। शरद के आगमन की प्रतीक्षा करो, तब तक निष्क्रिय बैठे रहो और कातरतावश अपना आत्मक्षय करो। तब तक तब तक निष्क्रिय बैठे रहो और कातरतावश अपना आत्मक्षय करो। इस मनः स्थिति में ही राम का धीर गंभीर और करुण श्यामल रूप दुख के अंधकार के भीतर से फूटता है। यह रूप और यह आत्मसंघर्ष वाल्मीकि और तुलसीदास ने वर्षा वर्णन और शरद ऋतु के माध्यम से प्रस्फुटित किया है। अब इन दोनों की आगे जो टॉपिक है थोड़ा सा चेंज होने वाला है, यहाँ चीजों को क्लियर कर दूं। यानी जब आपके जीवन में क्या कहना चाह रहा है लेखक, अब हम अपना एक घंटा या आधा घंटा इस निबंध को देंगे तो क्या सीखेंगे, क्या सीखेंगे हम राम के चरित्र से कि जब विषम परिस्थिति होती है, क्रिकेट मैच देखते हैं ना, बहुत से प्लेयर होते हैं जो दबाव में बहुत अच्छा खेल जाते हैं और वही टीम को जिता ले जाते हैं। तो जब सबसे जीवन का कठिनतम मोड़ था राम के जीवन में, राजकुमार कितना सुंदर जीवन उनका, शुरू से ही उनको सब कुछ यश वैभव सब मिला है ना, अच्छे गुरु, अच्छा परिवार, सब कुछ मिला, ठीक है। लेकिन अब उनके जीवन में ऐसा तीव्रतम रूप कहाँ देखने को मिलता है? जी, राम के जीवन के कौन से भाग का वर्णन इस निबंध के अंतर्गत किया जाता है? यदि प्रश्न पूछ लिया जाएगा आपका तो सही उत्तर क्या होगा? हम्म, सीता हरण के पश्चात और लंका अभियान के पूर्व के मध्यांतर में मिलता है। समझ रहे हैं आप? किष्किंधा कांड के भीतर क्या हुआ कि बाली का वध किया राम ने। अब बाली ने राम से प्रश्न किया कि आपने मेरा वध क्यों किया? आपसे तो मेरी कोई शत्रुता नहीं है, तो आपने मेरा वध क्यों किया? और जो बाण भी चलाया वो मेरी पीठ के पीछे से चलाया, क्यों चलाया? तो ये एक उनके मन में आत्मसंघर्ष था। दूसरा, उनकी पत्नी का हरण हो गया था, तो उनके मन में ये भी थी कि मेरे इतने महाप्रतापी होने का क्या फायदा जब मैं अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर पाया तो अपने राष्ट्र को क्या संभाल पाऊंगा। दूसरा, महाप्रतापशाली शत्रु, जब पता चल गया कि दक्षिण का वो रावण हरण करके ले गया जो शक्तियों से युक्त रावण है, तो उसकी भी एक चिंता। और उस ये सारी चीजें इसमें लिख दी। और उसके बाद भी सबसे बड़ी बात कि सर्च अभियान चालू नहीं हो सकता था क्योंकि वर्षा ऋतु थी। अब जब तक शरद ऋतु नहीं आ जाए, हाथ पर हाथ रखकर बैठने के अलावा राम के पास कोई उपाय नहीं था। ऐसी स्थिति में जब आपको सब कुछ पता हो, ऐसी स्थिति में, और फिर किसके बल पे सेना वहां कहां से आती जो इतने महाप्रतापी राजा की सेना से युद्ध कर सकती। इन सब में अपने अंतर्मन का क्षय ही हो रहा था, इन कहीं ना कहीं अपने आप को कमजोरी कर रहे थे राम। हार भी तो मान सकते थे कि इतने बड़े राजा से मैं नहीं लड़ सकता, बीच में इतना विशाल महासमुद्र कर सकते थे ना, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। हम सभी जानते हैं, पूरी कथा तो यहाँ नहीं मैं कहूंगी किस प्रकार वो इन विपरीत परिस्थितियों में विजयी होकर लौटे, केवल अपने आत्मबल के आधार पर। इसीलिए मैं उन विद्यार्थियों से कहना चाहूंगी जो परीक्षा के बड़े सिलेबस को देखकर घबरा रहे हैं, मैं उन सबसे कहना चाहूंगी कि इन क्षणों में, ये जो सर्वाधिक दबाव के क्षण हैं आपके, ये अप्रैल वाला जो आपका, सॉरी ये मार्च का जो आपका महीना है, ये आपके लिए ये सेम स्थिति है। इसमें जितना दबाव और जितने आप शक्ति, या तो आप टूट जाइए, थक जाइए कि इतना बड़ा सिलेबस आरपीएससी का हम क्लियर नहीं कर सकते, या तो थक जाइए, या फिर पूरी जान झोंक दीजिए इसमें कि करके रहेंगे, क्यों नहीं करके रहेंगे, करके रहेंगे मैडम, और हम बिल्कुल अपना मेरिट में स्थान भी लगाएंगे और फिर चैनल पे कमेंट करके भी बताएंगे कि मैम आपने कहा था ना कि आप करके दिखाना, हमने करके दिखा दिया। तो हम सब मिलकर जीतेंगे, इस भावना से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो हमें राम जैसी आत्मशक्ति को संचित करना पड़ेगा, हार हमें नहीं माननी। कोई बात नहीं, अगर इसमें नहीं हुआ तो हमारी ये मेहनत फर्स्ट ग्रेड में काम आएगी, ठीक है। और जीवन में बहुत कुछ हम कर सकते हैं। एक ये कॉलेज लेक्चरर ही कोई अंतिम हमारे जीवन का प्रस्थान बिंदु नहीं हो सकता। अभी तो शुरुआत है, अभी तो हम युवा हैं, बिल्कुल जोश से भरे हुए हैं, अभी तो खून खौलता है, अभी तो एकदम जोश से भरे हुए हैं। सारी बहनें अपने बच्चों के साथ घर का काम भी कर रही हैं, बच्चों को भी संभाल रही हैं और पढ़ाई में लगी हुई हैं। एकमात्र कॉलेज लेक्चरर के लिए थोड़ी ना लगे हुए हैं यार, ये तो बहुत छोटी सी चीज़ है। ज्ञान प्राप्त करना है हमें, फिर हम ऐसे बहुत सारे एग्जाम पास कर डालेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, वाल्मीकि के वर्णन में आत्मसंघर्ष की ही प्रधानता है। अब तुलसी और वाल्मीकि दोनों ने रामचरित लिखी है। तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखा है, वाल्मीकि ने रामायण, लेकिन अंतर क्या है? अब इसको यहाँ पर स्पष्ट करते हुए आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, वाल्मीकि के वर्णन में आत्मसंघर्ष की ही प्रधानता। एक मिनट, म्याऊं कह रही थी?
हाँ।
क्या कह रही थी म्याऊं?
मैं क्या कह रही थी?
क्या कह रही थी? कहाँ है म्याऊं?
बोली कट बैक कट बैक।
गेट पे?
हाँ।
अच्छा, नहीं आएगी म्याऊं, आप पापा पास चले जाओ ऊपर कमरे में। मेरी बेटी म्याऊं से डरती नहीं है, डंडा लगा लेके और म्याऊं की पिटाई लगा देना आप, ठीक है? मैं पढ़ा लूं दीदी भैया को, फिर आपके पास आऊंगी। हम्म, आगे बढ़ते हैं।
मैं तना चलूंगी।
हाँ, छोटा डंडा लेना बेटू। अरे एक सेकंड, आप लोग रुकना है ना, मैं इसको एक डंडा देती हूँ छोटा। ये लो, ये डंडा ले जा, म्याऊं आए एक मारना म्याऊं के, कहना मैं बहुत बहादुर लड़की हूँ, भाग जाएगी, डंडा देख के भाग जाएगी, ठीक है, जाओ। वाल्मीकि के वर्णन में आत्मसंघर्ष की ही प्रधानता है। उनका वर्षा वर्णन नायक की व्यथा और उसकी सहज धीरता, उसकी काम कातरता, उसके शांत सौंदर्य बोध का घोर अंतर्द्वंद प्रस्तुत करता है। ऐसा लगता है कि राम अपनी उत्तेजना को प्रकृति के शांत सौंदर्य बोध में डुबोकर एक शांत बिंदु पाने का दुर्निवार प्रयत्न कर रहे हैं। वाल्मीकि ने यह दिखाया है कि यह असहाय दुख मिट नहीं पाता, इसे भोगने के अतिरिक्त कोई चारा नहीं, कोई विकल्प नहीं। लीला का जन्म ही भोगने के लिए होता है। उनके शरद वर्णन में चल रहा, चलकर यह उत्तेजना और तीव्र हो गई है, परंतु तुलसी का बोध अलग है। उनकी उदात्त घोरता को वे शरद वर्णन तक ले जाते जाते इस आत्म, आत्मसंघर्ष में जयी बना देते हैं और उनका मन शांत, स्थिर और सबल हो जाता है। अब कुबेरनाथ राय जी हमें ये क्लियर कर रहे हैं कि वाल्मीकि के वर्णन में, यानी सिर्फ इसी पॉइंट पे ध्यान केंद्रित करेंगे जो मैंने आपको बताया, ये जो स्थिति है, है ना, ये सुग्रीव का अभिषेक हो जाने के बाद वाली जो स्थिति है, इसमें वाल्मीकि ने भी वर्णन किया है, तुलसी ने भी किया, दोनों ने अलग तरीके से वर्णन किया। बात एक ही लिखी है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि बात एक ही होती है लेकिन उसका प्रभाव अलग-अलग पड़ता है अपनी सोच के अनुसार। अब वाल्मीकि ने यह दिखाया कि भले ही वो भगवान है लेकिन लीला रूप में मानव बने हैं, तो जो दुख है वो भोगना पड़ेगा व्यक्ति उनको, और उस, उसको ऐसा नहीं होता कि वो कम हो जाएगा, है ना, उसका कोई विकल्प नहीं है, कोई चारा नहीं है, असहाय दुख उसको भोगना पड़ेगा और बढ़ता जाता है। यानी जैसे और कोशिश करते हैं कि प्रकृति के शांत उपादानों को देखकर उससे कुछ शांति प्राप्त कर ले, लेकिन नहीं हो पाती। लेकिन तुलसी अलग है, तुलसीदास कहते हैं उनको, उन्होंने तो राम को मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में प्रस्तुत किया। तुलसीदास ने मानव माना ही नहीं है ना, उनके जो क्रियाकलाप दिखाए हैं तुलसीदास ने, वह मानव नहीं माना। वाल्मीकि के वर्णन में सहजता है, लेकिन तुलसी में अपने भगवान को बाकी सबसे श्रेष्ठ साबित करने का एक उपक्रम उनका था रामचरितमानस में, उसमें सफल भी हुए। तो वो कहते हैं कि आत्मसंघर्ष में मैं शरद वर्णन तक ले जाते ले जाते आत्मसंघर्ष में जयी अर्थात विजयी बना देते हैं और राम का मन कैसा हो जाता है? शांत, स्थिर और सबल हो जाता है। ठीक है, तो दोनों के वर्णन में ये अंतर है।
मम्मी
कोई नहीं आया, आप चुप होकर मेरे पास बैठ जाओ। आप बाहर जा ही क्यों रहे हो? है? कोई नहीं है, आप ऊपर जाओ पापा के पास। हाँ। क्षितिज के शिखरों पर मेघों की नील सोपान पंक्ति खड़ी है। नील अंबर तक आरोहण करने के लिए राम प्रारंभ में ही कहते हैं, लक्ष्मण देखो, संध्या रागो स्थित ताम्र ताम्रंते व्यपि च पांडुबी स्निग्ध स्निग्ध अभ्र पट शेधर शेधर्द व्रण व्रणबिंबांबरम मंद मारुतानी श्वासः संध्या चंदन रंजितम अपांडु जलद भाति कामातुरम भिवारंबरम एपा धर्म परिक्लिष्टा नववारी परिलुप्तता सीतेव शोक संतप्ता महोवाष्पम विमुंचति। संध्या के कारण आकाश का रंग ताम्रवर्णी और पांडुर है, लगता है आकाश के हृदय में भी घाव है और भीगे बादलों को पट्टी उस, भीगे बादलों की पट्टी उस पर बंधी है। संध्या चंदन से चर्चित पंडुर वर्ण बादलों वाला आकाश कामातुर सा लगता है, जिसका चेहरा पीला पड़ गया और मंद मारुत जिसकी कामोत्तेजना का निश्वास है। तेज धूप से पीड़ित नए जल से सींची धरती से वाष्प उठ रही है, जैसे शोक संताप्त सीता हो। ठीक है, राघव, तो ये वर्णन है। राम अपने अंतर के घाव को विश्व प्रकृति के हृदय में पाते हैं और यह घाव तब तक रिस उठता है जब नील मेघों में दामिनी चमकती है। उन्हें लगता है मानो रावण के अंक में कातर तपस्विनी वैदेही हो। वे फिर कहते हैं, हे सौमित्र, पर्वत के सानु पर फूले हुए कुटुजों को देखो, ये मेरे शोकाभिभूत मन में काम संदीपनार्थ पुष्पित हो रहे हैं। इसके बाद छंद बदल जाते हैं और एक से एक कोमल और संगीत में चित्राते हैं, पर असहाय दुख की अंतर्धारा सारी कोमलता को भेद कर प्रतापशाली शत्रु की चिंता के रूप में आ जाती है और फिर शोक और कातुरता का अनुष्टुप छंद लौट कर आता है। यह दुख प्रेमिका के लिए रीतिबद्ध नागर का दुख नहीं है। अब ये चीज यहाँ क्लियर कर ले रहे हैं कि ये जो दुख है, राम की जो स्थिति है, उनकी जब प्रिया का हरण हो जाता है उसके बाद ये जो स्थिति है, तो ये ये जो है, ये एक जो रीतिबद्ध नागर है, उसकी, उसका अपनी प्रेमिका के लिए दुख नहीं है। यह तपस्विनी वैदेही पवित्र मैथिली की कातर अवस्था के प्रति करुणा अधिक है। तो वो कहते हैं कि ये दुख यहाँ पर ये भाव नहीं है, करुणा हो रही है कि वो मेरी पत्नी होकर भी वो जो तपस्विनी वैदेही है, वो परम पवित्र मैथिली है, वो आज किस तरीके से उसकी जो कातरता है, उसकी जो निरीहता है, उसकी जो विवशता है कि वो एक शत्रु के वहां बैठी हुई है और मैं कुछ नहीं कर पा रहा, तो उसकी जो कातरता है उसके प्रति करुणा अधिक है, करुणा अधिक है, उस, उनको सीता की चिंता अधिक है। देखिए जब प्रेम होता है ना, सच्चा प्रेम होता है, तो वहां कभी भी मैं का भाव नहीं होता, वहां हमेशा हम का भाव होता है, तुम का भाव होता है। उनको अपनी तो नहीं पड़ रही राम को कि देखो मैं किस तरीके से दुख भोग रहा हूं, ये हो गया। उनको चिंता किसकी है? सीता की। सीता के प्रति करुणा का भाव उनके मन में हो रहा है। सीता की कातर अवस्था के प्रति करुणा अधिक है और व्यक्तिगत निजी काम व्याप व्यथा कम, यानी प्रकृति के विभिन्न उपादान उस समय शरद ऋतु का आगमन है, वर्षा ऋतु को या जो अपनी बसंत वाली ऋतु है, हम सब इसको साहित्य के अंतर्गत पढ़ते हैं, ये काम उत्तेजना बढ़ाने वाली ऋतु होती है, तो वो उसका प्रकृति का प्रभाव मनुष्य के शरीर पे पड़ेगा। अब क्योंकि राम मानव हैं तो जो प्रकृति के विभिन्न उपादान हैं वो उनके काम उत्तेजना बढ़ाने का भी काम कर रहे हैं, लेकिन ये उनकी व्यक्तिगत निजी काम व्यथा पर कम प्रभाव पड़ रहा है प्रकृति का, और किस पर? मैथिली की कातर अवस्था के प्रति राम के मन में करुणा अधिक है। यह पवित्रता और सौंदर्य के आहत होने पर बोध किया गया एक विश्वव्यापी दुख है। इस दुख को राम कातर रुमानी नायक की तरह नहीं बहन करते, एक रोमांटिक नायक की तरह बहन नहीं करते। वे धीरता के समुद्र हैं और दुख उन्हें उद्धार की चिंता की ओर प्रेरित करता है। यद्यपि दुख असहाय है और उनके व्यक्तित्व का एक अंश उसे अहर्निश भोग रहा है, रात दिन वो अहर्निश मतलब रात दिन उसे भुगत रहे हैं, पर इस नियति से कोई मुक्ति नहीं, कोई क्षमा नहीं, कोई शांत बिंदु नहीं। ये वाल्मीकि का वर्णन है। पर तुलसी इस यातना में निर्वासन और आत्मसंघर्ष के बीच से नायक को शांत बिंदु की ओर ले गए हैं। उनके नीलांबुज श्यामल कोमल राम के व्यक्तित्व की जड़ें अगाध धीरता के समुद्र में हैं। मैंने कहा ना, तुलसी का, तुलसी ने तो भारतीय जनमानस में राम को एक अलौकिक व्यक्ति यानी कि मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में प्रतिष्ठापित तो किया ही है, गुणों की खान के रूप में भी प्रस्तुत कर दिया गया है। तुलसी ने राम के लिए जो किया ना, मुझे लगता है कि एक शुक्ल का एक पंक्ति आपको याद होगी, तुलसी ना लसे कविता पा, कविता लसी तुलसी का साथ पाके, ऐसी कुछ कविता है, एकदम से एग्जैक्ट वर्ड इस समय जबान पे नहीं आ पाते। तो जो राम को, राम की जो पूजा हम करते हैं ना, वो इसलिए नहीं करते कि उन्होंने इतने बड़े काम किए, काम तो कृष्ण ने भी अपने जीवन में बहुत बड़े किए, लेकिन तुलसी ने उन्हें वो प्रतिष्ठा दिलवाई है, रामचरित मानस ने वो प्रतिष्ठा उन्हें दिलवाई है। थोड़ा सा यहाँ पर ये देखिए गड़बड़, चलिए।